Hello everyone, welcome to my channel. चलिए हम killer and hiller xianwangff के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करते हैं। हेलो मिस्टर शाओ शिनचैन, वो पर्सन उठकर शाओ शिनचैन की तरफ मुड़ते हुए कहता है। हेलो सर, क्या मैं आपको जानता हूँ? शाओ शिनचैन ने कहा। मैं शुयांग हूँ, मुझे मेंग्याओ से आपके बारे में पता चला, मुझे बहुत बुरा लगा। कोई बात नहीं, शाओ शिनचैन कहता है, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ मेरे मेंशन में रहें। मैं मेंग्याओ का दोस्त हूँ, तो आप मुझे भी अपना दोस्त समझ सकते हैं, शुयांग ने कहा। पर मैं आपके साथ कैसे रह सकता हूँ, मैं आपको जानता भी नहीं हूँ, शाओ शिनचैन हेजिटेट करते हुए कहता है। टेंशन मत लीजिए, आप मुझे म्यूज़िक सुनाया कीजिएगा, मुझे म्यूज़िक सुनना बहुत पसंद है। I think अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, शुयांग कहता है। ठीक है, शाओ शिनचैन मान जाता है। अब सीन शिफ्ट होता है। शाओ शिनचैन शुयांग के साथ उसके मेंशन में आ जाता है। वन वीक बीत जाता है। शाओ शिनचैन शुयांग के मेंशन में ही रहने लगा था। दूसरी तरफ wangji और विवुशान भी अपनी लाइफ में बिजी हो गए थे। wangji अपने क्लिनिक के वर्क में बिजी हो गया था। विवुशान भी अपने केस में बिजी हो गया था, पर वो हर इवनिंग में wangji के पास जाता था। दोनों की फ्रेंडशिप इतनी गहरी हो गई थी कि विवुशान wangji से एडवाइस लेने लगा था। लाइफ में एक ऐसा ट्रू फ्रेंड होना चाहिए जिससे आप कंफर्टेबल होकर अपनी सारी बातें कर सकें और आपका फ्रेंड आपकी आपको एक सही और सूटेबल राय हमेशा देता रहे। ऐसा फ्रेंड हर किसी की लाइफ में होना बहुत ज़रूरी है जो हमें सही और गलत गलत चीज़ों के बारे में बताता रहे। wangji विवुशान का वही फ्रेंड बन चुका था जिस पर विवुशान आंख बंद करके भरोसा करता था। अब टाइम को स्किप करते हैं। अब हमें एयरपोर्ट का सीन दिखाया जाता है। प्लेन से वेंचिंग उतरती है। वो अपने लगेज को लेकर आ रही थी, तभी उसकी टक्कर एक दूसरी लड़की से हो जाती है। वो लड़की एटीट्यूडली वेंचिंग की तरफ मुड़ती है और कहती है, तुम देखकर नहीं चल सकती, मेरी इतनी महंगी ड्रेस को ख़राब कर दिया। वो लड़की चिल्लाई। उसका चिल्लाना सुनकर सभी लोग उनकी तरफ देखने लगे थे।
वेंजिंग को भी अब शर्म आने लगी थी। सॉरी मिस, गलती से हो गया, मैं माफ़ी मांगती हूँ। वेंचिंग उस लड़की से कहती है, तुम्हारी सॉरी कह लेने से मेरी ड्रेस पहले की तरह तो नहीं होगी ना? पता भी है, ये ड्रेस पेरिस से मंगवाई गई थी, वो भी मेरे बर्थडे पर। तुम इसकी कीमत कभी भी नहीं चुका पाओगी, वो लड़की कहती है। चलिए लेडी म्याम्या, अपना टाइम इस लड़की के ऊपर मत खर्च कीजिए, हमें मास्टर मेंग्याओ के पास भी जाना है। उस लड़की की सर्वेंट कहती है। हाँ तुम सही कह रही हो, म्याम्या कहती है और वो वहाँ से चली गई। अब सीन शिफ्ट होता है मेंग्याओ के घर पर, जहाँ पर एक पार्टी ऑर्गेनाइज की गई थी। वहाँ कई सारे मिनिस्टर्स, बिजनेसमैन और कई ऊँचे पदों के लोग भी आए हुए थे। शू यांग, वीवुशन और फेंगम्यान भी वहाँ गए हुए थे। मेंग्याओ सभी गेस्ट को अटेंड कर रहा था। तभी ब्रदर कहकर हॉल के अंदर म्याम्या एंटर करती है। म्याम्या को देखकर मेंग्याओ शॉक्ड था। ब्रदर मेंग्याओ को म्याम्या गले लगाते हुए कहती है। मेंग्याओ भी म्याम्या को गले लगाते हुए कहता है, म्याम्या तुम इतनी जल्दी आ गई? तुम तो नेक्स्ट वीक आने वाली थी, तो अचानक से आज कैसे आ गई? हाँ ब्रदर, मेरे एग्ज़ाम्स जल्दी फिनिश हो गए थे तो मैंने मैं यहाँ जल्दी से आ गई। मैं आपको और अपने घर को बहुत मिस कर रही थी, इसलिए मैंने फटाफट टिकट बुक की और मैं यहाँ आ गई। ब्रदर ब्रदर एग्ज़ाम जल्दी होने के कारण मैं यहाँ वापस आ गई। म्याम्या ने कहा, चलो तुम्हें मैं अपने गेस्ट से मिलवाता हूँ। यह कहकर मेंग्याओ म्याम्या को अपने गेस्ट के पास लेकर चला गया। ये मिस्टर शूयांग हैं। ये सारे ये कई सारे डोनेशन ट्रस्ट भी चलाते हैं और साथ में यह काफ़ी बड़े बिजनेसमैन भी हैं। म्याम्या शुयांग को हेलो मिस्टर शुयांग कहकर ग्रीट करती है। शुयांग भी म्याम्या को पोलाइटली ग्रीट करता है। ऐसे ही मेंग्याओ ने सारे गेस्ट से म्याम्या को इंट्रोड्यूस करवाया और उन सभी को यह बताया कि यह उसकी यंगर सिस्टर है जो कि एब्रोड में स्टडी करती है और अभी जस्ट अपने एग्ज़ाम फिनिश करके यहाँ पर आई है।
जियांग फेमियन और वीवोशान से भी इंट्रोड्यूस करवाया मेंग्याओ ने म्याम्या को। पर वीवोशान का रूड बिहेवियर म्याम्या को स्ट्रेंज लगा था, क्योंकि बाकी सब तो उनके साथ पोलाइटली ही ग्रीट कर रहे थे, पर वीवोशान रूडली म्याम्या को ग्रीट करता है, जैसे कि उसे कोई इंटरेस्ट ना हो इस पार्टी में और ना ही उसे म्याम्या को ग्रीट करने में कोई इंटरेस्ट था। टाइम ऐसे ही बीतने लगा। वैलेंटाइन डे भी आने वाला था। इतने टाइम पीरियड में विभूषण अपनी फीलिंग को लेकर श्योर हो गया था। वो wangji को एक फ्रेंड की नज़र से नहीं देखता था। वो अब wangji के लिए रोमांटिक रोमांटिक फीलिंग्स रखने लगा था। विभूषण इस बार वैलेंटाइन डे पर wangji को प्रपोज करने वाला था। wangji भी अपने क्लिनिक में हाई पोजीशन में जा चुका था। वो एक सीनियर डॉक्टर बन चुका था। एक दिन wangji के क्लिनिक में सॉरी कैबिन में शाओ शिनचैन आता है। वह कुछ बीमार था, उसे कफ और कोल्ड हो चुका था, साथ ही उसका थ्रोट भी पेन कर रहा था। शाओ शिनचैन wangji को अपना इंट्रोडक्शन देता है। wangji शाओ शिनचैन का चेकअप करता है और उसे कुछ मेडिसिन्स देता है और उसे वन वीक तक अपने थ्रोट पर कम प्रेशर देने को कहता है और कहता है, तुम ज़्यादा अब सिंगिंग मत करना और ना ही ज़्यादा बोलना, ज़्यादा से ज़्यादा अपने थ्रोट को आराम देना और टाइम पर मेडिसिन्स भी लेते रहना, जिससे तुम्हारा कफ, कोल्ड और तुम्हारा थ्रोट भी जल्दी से हील हो पाए। शाओ शिनचैन घर वापस आ गया। मेंशन में शू यांग उसी का ही वेट कर रहा था। वो पैनिक हो चुका था। वो पागलों की तरह शाओ शिनचैन को ढूंढ रहा था। जैसे ही उसने शाओ शिनचैन को गेट से अंदर आते हुए देखा तो वह तुरंत शाओ शिनचैन के पास जाता है और उसे टाइटली हग करते हुए उससे पागलों की तरह पूछने लगा, तुम कहाँ गए थे? मैं कितना डर गया था। तुम ठीक तो हो? तुम्हें पता भी है मैं कितना डर गया था? शाओ शिनचैन बस यही बड़बड़ा रहा था। शाओ शिनचैन सॉरी शू यांग यही बड़बड़ा रहा था। शाओ शिनचैन एक फेक स्माइल के साथ कहता है, मैं ठीक हूँ शू यांग, मैं क्लिनिक गया हुआ था, मुझे थोड़ा कफ और कोल्ड हो गया था, इसलिए मैं क्लिनिक गया था और वहाँ से कुछ मेडिसिन्स लेकर आया हूँ। चलो लंच का टाइम हो गया है, साथ में लंच करते हैं, शू यांग ने कहा। दोनों अब डाइनिंग टेबल पर बैठ गए थे। मेड्स दोनों को फूड सर्व कर रही थी। शू यांग खुद अपने हाथों से शाओ शिनचैन को फूड खिला रहा था।
यहाँ से हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है। एक दिन शाओ शिनचैन अपने शो से वापस आने वाला था। अपने सिंगिंग शो, वह कहीं अपने सिंगिंग शो को अटेंड करने गया हुआ था। वो अपने चेंजिंग रूम की तरफ जाने लगा था। तभी कुछ लोग शाओ शिनचैन को परेशान करने लगे। वे शाओ शिनचैन के साथ मिसबिहेव कर रहे थे। वे कुछ आगे बढ़ पाते उससे पहले उन्हें पीछे से किसी की वॉइस सुनाई देती है। जैसे ही वे पीछे मुड़ते हैं तो पीछे मुड़ते हैं तो वे एक पर्सन को देखते हैं जो वहाँ पर एंग्रीली खड़ा हुआ था, जिसे देखकर लग रहा था कि वह बहुत गुस्से में होगा।